Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही ऐसी नाश्ता की रेसिपी फ्रेंड्स, जिसको हम बहुत ही आसान तरीके से बना के तैयार करेंगे। घर में रखे बेसिक सामानों से बहुत ही झटपट बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलो देर न करते हुए इस नाश्ते को बनाते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए ना दो कच्चे आलू को मैंने इस तरह से छील के अच्छे से धो लिया है। फिर एक मिक्सिंग बाउल में पानी रखिए इस तरह से एक से दो गिलास। फिर जो कच्चे आलू ना उसको हम लोग हमको पतले वाले ग्रेटर आते हैं ना उससे इस तरह से कद्दूकस करके तैयार कर लेना है। तो इस तरह से ना बारी बारी करके ना हमको दोनों आलू को इस तरह से कद्दूकस करके तैयार कर लेना है। इस तरह से कद्दूकस होने के बाद ना इसको एक से दो बार धो लेना है इस तरह से पानी से अच्छे से, और इस तरह से हमको छान के तैयार कर लेना है। तो इस तरह से अच्छे से छानने के बाद ना एक मिक्सिंग बाउल लीजिए और जो कच्चे आलू है ना उसको इस तरह से हमको इसमें डाल देना है। फिर एक कप इस तरह से मैंने सूजी लिए हैं और एक कप ही इसमें बेसन लिए हैं। दो कच्चे आलू लिए हैं मैंने, एक कप सूजी और एक कप बेसन इस तरह से लिए हैं। और इस तरह से हमको पानी डाल देना है। तो एक कप पहले मैंने इस तरह से पानी डाल दिए हैं और पानी डालने के बाद ना हमको अच्छे से मिक्स कर लेना है। पानी की ज़रूरत पड़ेगी ना तो हम बाद में और डालेंगे फ्रेंड्स। तो इस तरह से पहले एक कप ही पानी डाल के ना हमको अच्छे से मिक्स कर लेना है इस तरह से, क्योंकि बेसन है ना तो बेसन है ना इसलिए तो हमको अच्छे से इसको मिक्स कर लेना ताकि लम्स या गुठली ना पड़े। अच्छे से मिक्स करने के बाद ना इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। तो आधी छोटी चम्मच इसमें मैंने जीरा डाले हैं, आधी छोटी चम्मच से कम मैंने इसमें अजवाइन डाले हैं, आधी छोटी चम्मच कूटी हुई लाल मिर्च, आधी छोटी चम्मच इसमें गरम मसाला, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर और कलर के लिए मैंने हल्दी डाले हैं, आधी छोटी चम्मच नमक है, नमक अपनी टेस्ट के अनुसार डालें और एक पिंच मैंने इसमें हींग डाले हैं, क्योंकि हम लोग बेसन से इस नाश्ते को बना रहे हैं ना तो हींग ज़रूर से डालिए। और एक चम्मच इसमें अदरक और हरी मिर्च का इस तरह से पेस्ट डाल देना ताकि हमारे नाश्ता बहुत ही यम्मी बन के तैयार हो। इसमें खूब सारी इस तरह से धनिया पत्ती डाल देना फ्रेंड्स और अच्छे से हमको मिक्स करके तैयार कर लेना है। इस तरह से हम बहुत ही सिंपल मसालों के साथ ना बहुत ही टेस्टी नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं फ्रेंड्स, घर में रखे बेसिक सामानों से। तो इस नाश्ते को एक बार ज़रूर से बना के देखना। मसाले डालने के बाद ना हमको अच्छे से इस तरह से मिला के तैयार कर लेना है। फिर एक कढ़ाई पैन लीजिए, उसमें आधी छोटी चम्मच इस तरह से तेल डालना है, तेल ज़्यादा नहीं डालना है फ्रेंड्स। तो इस तरह से तेल हल्का सा गर्म होने के बाद ना इसमें आधी छोटी चम्मच काली वाली सरसों इस तरह से डाल दीजिए और आधी छोटी चम्मच इसमें सफ़ेद वाले तिल मैंने इस तरह से डाल दिए हैं। अगर आपके पास तिल है तो ज़रूर से डालिए और इसको अच्छे से हमको मिक्स कर लेना। हल्का सा तड़कने के बाद ना जो बैटर है ना उसको हमको डाल लेंगे। तो इस तरह से ना हल्के से कलर चेंज होने के बाद ना जो बैटर है ना उसको इस तरह से डाल दीजिए और सावधानी से डालना है फ्रेंड्स इस तरह से। और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम ही रखिए, हाई फ्लेम गैस में नहीं पकाना, नहीं तो ये जल सकता है। तो इस तरह से अच्छे से मिक्स करते हुए ना हमको इसको डो की तरह बना के तैयार कर लेना है। बेसन है ना तो इसमें लम्स पड़ेगा फ्रेंड्स, तो इस तरह से चम्मच से हमको हिलाते जाना है।
और इस तरह से चलाते रहने से बहुत ही अच्छे से डो बन के तैयार हो जाएगा। लेकिन इस तरह से चलाते रहना फ्रेंड्स ताकि ये चिपके ना और हमारे नाश्ता बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार हो। तो इस तरह से दो से तीन मिनट इस तरह से चलाते रहने हैं। नॉन स्टिक पैन या कढ़ाई में ना बिल्कुल भी चिपकती नहीं, आप देख भी सकते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि हम लोग पहले हल्का सा तेल डाले थे ना, इसलिए बिल्कुल भी चिपकी भी नहीं है। तो इस तरह से डो फॉर्म में आने के बाद ना इसको हम लोग अलग से बर्तन में निकाल के तैयार करेंगे। तो किसी भी बर्तन में इसको आप सेट कर सकते हैं। तो मैंने इस तरह से केक टिन का यूज़ किए हैं और मैंने हल्का सा तेल लगा ली थी ताकि चिपके ना। तो इस तरह से जो डो बना के रखे थे ना उसको इस तरह से हमको डाल देना है और चम्मच की सहायता से ना हमको अच्छे से फिनिशिंग कर देना है। अगर ये चम्मच में चिपके ना तो चम्मच में हल्का सा तेल ज़रूर से लगा लीजिए फ्रेंड्स और अच्छे से हमको इस तरह से फिनिशिंग दे देना है। अच्छे से इस तरह से फिनिशिंग देने के बाद ना इसको दस से पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देना ताकि ये ठंडे हो जाए। और ठंडे होने के बाद ना इसको हम लोग कट करेंगे। तो कट अपने मनपसंद अनुसार कट कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो चाकू में हल्का सा तेल लगा लीजिए और इस तरह से मैंने इसको कट कर लिए हैं। आप अपने पसंद से इसको कट कर सकते हैं या अपने मनपसंद अनुसार इसको शेप दे सकते हैं। तो इस तरह से कट कर लेना है। तो मैंने कट करने के बाद ना इस तरह से प्लेट में निकाल के तैयार कर लिया है और प्लेट में निकालने के बाद इसको हम लोग फ्राई करेंगे। तो दो बड़े चम्मच तेल गरम करने के लिए पहले से रख दिया था। तेल हल्का सा गर्म होने के बाद ना जो नाश्ते हम लोग बना के रखे थे ना उसको इस तरह से डाल देना है। जितने पैन या कढ़ाई में आएगा ना उस हिसाब से इसको डाल देना है और लो टू मीडियम गैस में इसको हम हम लोग पकाएंगे। तो तीन से चार मिनट के बाद ना इस तरह से नीचे से हल्का सा कलर चेंज होने के बाद ना इस नाश्ते को हम लोग पलटा देना है। अलटते पलटते हमको दोनों तरफ को ना अच्छे से क्रिस्प होने तक पका लेना है। इस तरह से हम बहुत ही टेस्टी नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं। और इस नाश्ते को फ्राई करने में ज़्यादा समय भी नहीं लगता फ्रेंड्स। इस तरह से कलर चेंज होने के बाद ना इसको बारी बारी करके निकाल लेना है और सभी नाश्ते को इस तरह से हमको फ्राई करके तैयार कर लेना। तो इस तरह से हमारा बहुत ही टेस्टी नाश्ता बन के तैयार है फ्रेंड्स। तो इस नाश्ते को एक बार ज़रूर से बना के देखना। सभी अगर घर में अचानक से मेहमान आ जाना, इस तरह से बहुत ही झटपट घर में रखे बेसिक सामानों से बहुत ही क्रिस्पी नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं फ्रेंड्स, जो सभी को ज़रूर से पसंद आएंगे। तो इसी तरह नए नए रेसिपी मैं रोज़ अपलोड करती हूँ, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके डेली न्यू रेसिपी देख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी होगी तो फैमिली फ्रेंड्स को ज़रूर से शेयर कीजिएगा। तो इसी तरह स्वादिष्ट रेसिपी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.